स्वागत है आपका School Raj Theory में। आज हम आरंभ करने जा रहे हैं कक्षा आठ में गणित की व्हाट्सएप बेस्ड असाइनमेंट वीक उनतीस, तीन अप्रैल 2021। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्विज। पहला प्रश्न है, एक वस्तु की अंकित मूल्य सत्ताईस सौ है, उस पर पच्चीस परसेंट की छूट दी जाती है, तो वस्तु पर छूट क्या होगी? तो हम निकाल लेंगे सत्ताईस सौ गुना पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस परसेंट का होता है, नीचे सौ आ जाएगा, जीरो जीरो कट गई, सत्ताईस इंटू पच्चीस होते हैं छः सौ पचहत्तर, उत्तर हो जाएगा छः सौ पचहत्तर। अगला है, एक वस्तु का अंकित मूल्य तीन हज़ार था और उसे पच्चीस सौ में बेच दिया गया, तो उस वस्तु पर छूट प्रतिशत क्या है? मतलब कि इन दोनों का हम इसमें से इसको घटाएंगे, कितना आएगा? पाँच सौ, पाँच सौ और अंकित मूल्य कितना था? तीन हज़ार बेच और सौ, इसको सॉल्व करेंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच से काटेंगे तीस को, कितनी बार जाएगा? छः बार, और सौ बट्टे छः कितना आएगा? सोलह पॉइंट सड़सठ। अगला है, एक खिलौने का अंकित मूल्य चार सौ था, उससे अमन में चौबीस परसेंट की छूट पर खरीदता है, तो खिलौने पर छूट का प्रतिशत ज्ञात कीजिए, वही चौबीस बट्टे चार सौ बट्टे इंटू सौ हो जाएगा, उत्तर आ जाएगा छः परसेंट। अगला है, यदि एक टीवी का विक्रय मूल्य पच्चीस हज़ार पाँच सौ है और क्रय मूल्य तेईस हज़ार है, तो टीवी पर लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। इन दोनों का डिफरेंस ज्ञात कर लेंगे, अंतर ज्ञात कर लेंगे, कितना आएगा? दो हज़ार पाँच सौ। फिर इसका क्रय मूल्य कितना है? तेईस हज़ार टू सौ, कितना आ जाएगा? दस पॉइंट सत्तासी प्रतिशत। यदि क्रय मूल्य चौबीस दो दो सौ चालीस है और हानि बारह है, तो हानि प्रतिशत क्या होगा? बारह बट्टे दो सौ चालीस इंटू सौ, उत्तर आएगा पाँच प्रतिशत। मोबाइल की एक दुकान पर मोबाइल फ़ोन की कीमत ग्यारह हज़ार पाँच सौ है, उस पर बिक्री कर कितना है? एक हज़ार एक सौ पचास, तो उसे खरीदने की कुल कीमत कितनी होगी? इन दोनों को हम जोड़ देंगे, ग्यारह हज़ार पाँच सौ और एक हज़ार एक सौ पचास, उत्तर हो जाएगा बारह हज़ार छः सौ पचास। अगला देखते हैं, गौरव एक मेले में सौ फूलदान बेच रहा है, प्रत्येक फूलदान की लागत एक सौ पच्चीस रुपये है, वह प्रत्येक फूलदान को एक सौ पचास रुपये में बेचता है, उसने पहले दिन बीस फूलदान बेचे और पहले दिन उसका लाभ कितना लाभ कमाया? बीस फूलदान बेचे हैं तो अंतर कितना हुआ? फूलदान की लागत कितनी है? एक सौ पच्चीस रुपये। और फूलदान कितने का बेचता है वह? डेढ़ सौ रुपये का। अंतर कितना हुआ? पच्चीस रुपये का। बीस फूलदान बेचे, बीस से गुना कर देंगे तो पच्चीस इंटू बीस कितने हो जाएंगे? पाँच सौ। अगला है, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा जब बीस हज़ार की रकम पाँच प्रतिशत की दर से दो वर्ष के लिए उधार ली गई हो? दो वर्ष के लिए ली है तो इसमें फॉर्मूला लगा देंगे हम। तो हमने चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, सी आई, तो पाँच प्रतिशत दर से उत्तर आएगा दो हज़ार पचास। अगला है, इतनी रकम वापस की जाएगी जब पंद्रह हज़ार को दस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से तीन वर्ष के लिए उधार लिया जाएगा। आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगाएंगे, उत्तर आएगा उन्नीस हज़ार नौ सौ पैंसठ। अगला है, यदि मिश्र धन सत्रह हज़ार नौ सौ है और चक्रवृद्धि ब्याज दो हज़ार दो सौ है तो मूलधन क्या होगा? इसमें से मिश्र धन में से चक्रवृद्धि ब्याज को घटा देंगे, उत्तर आएगा पंद्रह हज़ार सात सौ। आशा करता हूँ आप ये क्विज आसानी के साथ पूरी कर पाए होंगे। इसी प्रकार आगे भी करने के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ। धन्यवाद।